नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आज आप लोगों को ज्योतिष का एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय बताने जा रहा हूं, ग्रहों की मैत्री। क्योंकि बिना ग्रहों की मैत्री को समझे आप janmkundali का सही सही अध्ययन नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक आपको यह पता नहीं होगा कि कौन से ग्रह किसके मित्र हैं, किससे वो शत्रुता रखते हैं, किसके साथ वो समभावस्थ हैं, तब तक फल कथन में सत्यता नहीं आ पाएगी। तो आइए आपको आज बताने जा रहा हूं ग्रहों के मैत्री के बारे में। शास्त्रकार तीन प्रकार की मैत्री के बारे में कहते हैं। एक है नैसर्गिक मैत्री, यानी कि कौन ग्रह किसका नैसर्गिक मित्र है। दूसरा है तात्कालिक मैत्री, यानी जो ग्रह जहां बैठता है उससे तत्काल प्रभाव से मित्रता बनाता है और शत्रुता बनाता है, तो वो किस प्रकार से है। और इन दोनों के सम्मिश्रण से बनता है पंचधा मैत्री चक्र। पांच प्रकार की मित्रता, यानी अतिमित्र, मित्र, शत्रु, अतिशत्रु और सम, ये पांच प्रकार की ग्रह मैत्री बताई गई है। पंचधा मैत्री के बारे में मैं आपको कल बताऊंगा। आज आपको नैसर्गिक मैत्री और तात्कालिक मैत्री के बारे में बताने जा रहा हूं। कार्यक्रम का प्रारंभ करें उससे पूर्व आपको बता दूं कि कल का जो कार्यक्रम मैंने किया था गर्भाधान संस्कार को लेकर के, उसमें बहुत से लोगों ने कुछ ऐसे प्रश्न किए हैं कि मैं अभी तक असमंजस में हूं कि क्या लोग इस चीज को जानते नहीं हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि मैं जो कार्यक्रम बना रहा हूं वो इतना सरल है कि लगभग लोगों को पता होगा, लेकिन कुछ ऐसे प्रश्न आए हैं जिससे जानकर के लगता है कि इस विषय पर जागरूकता की भी आवश्यकता है और एक बृहद और वीडियो बनाने की आवश्यकता है। चूंकि मेरे कार्यक्रम को बच्चे भी देखते हैं, इसी संकोचवशात मैंने बहुत सारी बातों को नहीं बताया था, लेकिन अगर मुझे ऐसा महसूस हुआ तो भविष्य में इसको बृहद, क्योंकि मुझे लगता है कि छुपाव से ज्यादा जरूरी है इस विषय को बृहत रूप में समाज को बताना, क्योंकि संतति पैदा करना अपने हाथ में है। गर्भाधान संस्कार इसी के लिए हमारे ऋषियों ने बनाया है, तो जरूर इस पर मैं एक बृहद कार्यक्रम बनाऊंगा। उससे पूर्व कुछ ऐसे प्रश्न मुझे लगता है कि कई लोगों के मन में उसको लेकर के सवाल रह गए थे। लोगों ने पूछा कि तिथि की गणना कहां से करनी है, पहले दिन से या पांचवें दिन से या छठवें दिन से। मैं आपको बता दूं कि प्रथम दिन से ही तिथि की गणना करनी है, न कि पांचवें दिन से।
इसके बाद लोगों ने सम विषम तिथि के बारे में पूछा था, तो वो भी मैं बता देता हूं कि इसकी गणना प्रथम दिन से ही होगी, यानी चक्र की शुरुआत मासिक धर्म के प्रथम दिन से ही हो जाती है और 16 दिन तक उसकी गणना होती है। तो उसमें से 5 दिन छोड़ करके बाकी, लेकिन गणना प्रथम दिन से ही होगी। अगर मैंने 12 दिनों 12 रात्रियों के लिए ब्रह्मचर्य की बात की थी तो वो पांचवें दिन से नहीं, प्रथम दिन से, याद रखिएगा। हो सकता है बहुत सारे लोगों के मन में अभी और भी विषय, चूंकि ये जो शास्त्र है उस शास्त्र में साफ-साफ लिखा है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस बृहद विषय को बहुत हद तक समझते ही नहीं, जानते ही नहीं, इस विषय में पूर्णतः वो अनभिज्ञ हैं और इसी के चक्कर में उन्हें डॉक्टरों के यहां दौड़ते रहना पड़ता है। तो हो सकता है मैं आगे इस पर जरूर, क्योंकि संकोच होती है बहुत सारी बातें बताने में, लेकिन जब कोई विषय ज्ञान की चल रही हो तो वहां संकोच से केवल और केवल नुकसान होता है। तो मुझे लगता है कि कई लोग इसी चक्कर में डॉक्टरों का घर भरे, मैं जरूर इस विषय को बृहत रूप से समझाने का प्रयास करूंगा। आइए आज बात करते हैं ग्रह मैत्री की, क्योंकि ग्रह मैत्री को भी जानने की अत्यंत आवश्यकता है। बिना इसको जाने ज्योतिषीय फल कथन सत्य नहीं हो सकेगा। तो आप आज जानिए ग्रहों की नैसर्गिक मैत्री, तात्कालिक मैत्री। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं कि सूर्य के नैसर्गिक मित्र हैं चंद्रमा, मंगल और गुरु, ये इनके नैसर्गिक मित्र हैं। शुक्र और शनि शत्रु हैं और साथ ही साथ बुध इनका सम है, न मित्र है न शत्रु है। इसके बाद चंद्रमा की बात करूं तो सूर्य और बुध इनके मित्र हैं, चंद्रमा का शत्रु कोई भी ग्रह नहीं है। मंगल, शुक्र, गुरु और शनि ये चार ग्रह चंद्रमा के सम हैं, न मित्र हैं न शत्रु हैं। मैं याद रखिएगा नैसर्गिक मैत्री बता रहा हूं, अभी पंचधा मैत्री बाकी है जो कल बताऊंगा। अब इसके बाद बात करते हैं मंगल की, तो मंगल के नैसर्गिक मित्र हैं सूर्य, चंद्रमा और गुरु। बुध इनके नैसर्गिक शत्रु हैं और साथ ही साथ शुक्र और शनि सम हैं, न मित्र हैं न शत्रु हैं। बात करते हैं बुध की, तो बुध के सूर्य और शुक्र मित्र हैं, चंद्रमा शत्रु है। अब यहां ध्यान से देखिएगा कि चंद्रमा ने बुध को अपना मित्र माना, लेकिन बुध ने चंद्रमा को अपना शत्रु माना। अब यहां पर सम है मंगल, गुरु और शनि, यानी कि बुध के मंगल, गुरु और शनि सम है, न मित्र है न शत्रु है। इसे थोड़ा सा ध्यान देना होगा, तभी जाकर के आप समझ पाएंगे कि कुछ ग्रह जिसको मित्र मान रहे हैं, सामने वाला ग्रह उसको मित्र नहीं शत्रु अथवा सम मानता है। अब यही पंचधा मैत्री, क्योंकि आज की बातें जो समझे रहेंगे, कल जब मैं पंचधा मैत्री आपको बताऊंगा तब जाकर के सरलता से यह बात तय होगी, क्योंकि पंचधा मैत्री में जो मित्र है और सामने वाला भी उसका मित्र है। जैसे यहां पर कुछ पॉइंट आपको एक आध बताता हूं, बाकी बातें कल आपको बताऊंगा। जैसे कि सूर्य के चंद्रमा मित्र हैं और चंद्रमा के सूर्य भी मित्र हैं, तो ये अति मित्र पंचधा मैत्री में जाकर के बनेगा। तो आज का कार्यक्रम आपको जानना अत्यंत आवश्यक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं गुरु की। तो गुरु के नैसर्गिक मित्र हैं सूर्य, चंद्र और मंगल। बुध और शुक्र शत्रु हैं, नैसर्गिक शत्रु, और शनि जो है सम है, न मित्र है न शत्रु है। शुक्र की बात करूं तो बुध और शनि शुक्र के मित्र हैं, नैसर्गिक मित्र। सूर्य और चंद्रमा शत्रु हैं। मंगल और गुरु को शुक्र सम मानते हैं, न शत्रु मानते हैं न मित्र मानते हैं। और बात करते हैं शनि की, तो शनि के बुध और शुक्र नैसर्गिक मित्र हैं, सूर्य, चंद्रमा और मंगल नैसर्गिक शत्रु हैं और गुरु जो है सम है। अब आ जाइए, ग्रह जहां पर आपकी janmkundali में बैठते हैं वहीं तात्कालिक मैत्री भी बना लेते हैं। मैंने उदाहरण के लिए एक जन्मांक चक्र छोटा सा बनाया है और उसमें बताने का प्रयास किया है कि मान लीजिए कि janmkundali के द्वितीय भाव में मेष लग्न की कुंडली हो और द्वितीय भाव में चंद्रमा उच्च के होकर के बैठे हों, तो चंद्रमा तात्कालिक मैत्री किस प्रकार की रखेंगे? तो शास्त्रकार कहते हैं कि ग्रह जहां बैठेगा वहां से दूसरे ग्रह जहां पर बैठेगा वहां से दूसरे, तीसरे, चौथे, इसके बाद चौथे, दसवें, तो यहां से गिनिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, दसवें, ग्यारहवें और बारहवें, यानी कि जहां वो खुद बैठा है वहां से, जहां वो खुद बैठा है वहां से ये घर पहला हो गया, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवा घर शत्रु का होगा, छठवां घर शत्रु का होगा, सातवां, आठवां और नौवां। इससे वो तात्कालिक शत्रुता रखेगा 10, 11 और 12, 10, 11 और 12। शायद पिछली बार मैंने गलती बता दिया था, यहां दूसरे, यहां से लेकर के दूसरे, तीसरे, चौथे मित्र, पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें और नौवें तात्कालिक शत्रुता, 10, 11 और 12 तात्कालिक मित्रता। मुझे लगता है कि आपको सरलता से समझ में आ जाएगा। बस आप इतना याद रखिए कि ग्रह janmkundali में जहां बैठेगा वहां से पहले तो नैसर्गिक मैत्री उसने बनाई, इसके बाद एक और मैत्री ग्रह बनाता है जिसे कहते हैं तात्कालिक मित्रता। यानी कि वो अगर कोई आपके घर के करीब है तो भले वो आपका बहुत मित्र न हो, लेकिन करीब होने से कुछ ऐसे जगह हैं जहां से आपके संबंध उससे मधुर हो जाते हैं। तो शास्त्रकार कहते हैं कि ग्रह जहां बैठेगा वहां से दूसरा घर, तीसरा घर, चौथा घर, इसके बाद दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। बहुत सरल है। शत्रुता कहां रखेगा? तो जहां बैठेगा वहां से पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां और नौवां।
इन घरों से या इन घरों में बैठे ग्रहों से तात्कालिक शत्रुता रखता है। अब उदाहरण से पुनः समझाता हूं। मान लीजिए चंद्रमा दूसरी राशि में बैठे हुए हैं, तो अगर यहां पर जो भी ग्रह बैठा होगा, यहां, यहां, यहां और यहां, यहां और यहां, इन तीन घरों में, इन तीन घरों में और इन तीन घरों में जो भी ग्रह बैठे होंगे उससे चंद्रमा तत्कालिक मित्रता रखेंगे, भले वो चंद्रमा के शत्रु ही क्यों न हो। समझ ली, मैं समझ लीजिएगा इसको, भले वो ग्रह चंद्रमा के नैसर्गिक शत्रु ही क्यों न हो, लेकिन चंद्रमा उनसे तत्कालिक मित्रता रखेंगे। वहीं चंद्रमा जहां से जहां बैठे हैं वहां से पांचवें, छठवें, यहां अंक से कंफ्यूज मत होइएगा, यहां छह नंबर लिखा है लेकिन आपको किसी भी प्रकार के संशय में नहीं पड़ना, जहां बैठे हैं वहां से गणना करनी है। तो जहां बैठे हैं वहां से पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें और नौवें, इन भावों के भावों में बैठे ग्रहों से चंद्रमा की तात्कालिक शत्रुता होगी, चाहे वो ग्रह चंद्रमा के मित्र ही क्यों ना हो। मैं समझता हूं कि समझाने का जितना मैंने प्रयास किया आपको बिल्कुल यह बात समझ में आ गई। जो नहीं समझ में आया, कल मैं पंचधा मैत्री चक्र और बड़ा सा एक जन्मांक चक्र बना करके एक कुंडली पर यह समझाने का प्रयास करूंगा कि ग्रह किस प्रकार से मित्रता रखते हैं। बस इसको आप याद रख लीजिए, इसको समझ लीजिए और कल जब पंचधा मैत्री बताऊंगा वो आप खुद से ही निकाल लेंगे। इन दोनों चीजों को बस याद कर लीजिए, मुझे लगता है कि एक बार ध्यान से देख लीजिए, आपको याद हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, कल पुनः हाजिर होऊंगा आप सबके सम्मुख ग्रहों की पंचधा मैत्री को लेकर के। तब तक के लिए इंतजार कीजिए और इसको याद कर लीजिए, यह बहुत आवश्यक है क्योंकि बिना इसके काम नहीं चलने वाला है। तो आज के लिए बस इजाजत दीजिए, नमस्कार।